नमस्कार, आज मैं बात करने जा रहा हूँ डायट एन लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, यानि कि खान पान और जीवन शेली के बदलाव, जो एक एक एसेड रिफ्लक्स, एसेडीटी और जीए आर्डी के मरीज को अपने जीवन में लाने चाहिए एसेड रिफ्लक्स और गर्ड एक लाइफस्टाइल लिसॉडर है, यानि कि अनुचित जीवन शेली इस बीमारे का मुख्य कारण है, अभी के समय की बदलती जीवन शेली, पस्चिमी तौर तरीके, और जंग फूड की जादा मात्रा में उप्योग की वज़े से ये बीमारी क वाफी तेज़ी से बढ़ रही है, और इसलिए खान पान और जीवन शेली के बदलाव ना केवल इस बीमारी के इलाज का एक अबिन्न हिस्सा है, पर इस बीमारी को रोपने के लिए भी बहुत आवश्चिक है, ऐसे डिफ्लक्स और जीवन शेली के बदलाव बहुत ही दवाईया या उपरेशन की भी जरुवत पड़ सकती है, पर दवाईया और उपरेशन के साथ में भी ये जीवन शेली और खुराक के बदलाव बहुत ही आवश्चिक है, अगर आप इस बीमारी को मूट जड़ से निकालना चाहते हैं, तो कौन से जीवन शेली के बदलाव अगर आपको करने चाहिए, अगर आप एसे डिफ्लक्स या जही आड़ी से परेशान है, सबसे पहले स्मोकिंग यानि की दुम्रबान, कमबाकू और मदीरा यानि की आलकोहल बन करें, ये सारी चीजे आपकी अन्नली और जठर के अंदूरिनी लेयर जिसको मिकोजा बोलते इसके अलावा जठर में से एसीड का उत्वादम भी बढ़ाते हैं, और जठर और अन्नली के बीच में आये हुए वाल, एलियेस वाल को सुस्त और कमजोर बनाते हैं, इस सबकी वज़े से खुराक और एसीड आसानी से उपर अन्नली में जाकर वहाँ पर डेमेज करता है, इसलिए अगर आपको इसमें से कोई भी आदत है, और अगर आप चाहते हैं कि आपका ऐसीड रिफ्लक्स और एसीड इडी का प्रॉब्लम हमेशा अके लिए मिट जाए और आप एक अच्छा स्वस्त नॉर्मल जीवन जीए, तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप थीन आदत दूसरा आपके शरीर का उचित वजन बनाये रखी, वेदस्विता आपके पेट के अंदर और पेट की दिवार पर चरबी घठा करके आपके जठर और एलियस वाल पर प्रेशर डालती है, इसकी वज़़ा से हायटर सहर्णिया होने की, एलियस वाल सुस्त होने की और रिफ्लक्स की समस्या में काफी फाइदा होगा, अगर रोजाना आप आजे से एक जिंटे के लिए एक्सरसाइज करते हैं, तो उससे वजन और ऐसीड रिफ्लक्स की समस्या तो कम होगी ही, पर उसके साथ साथ स्वास्त सम्बंदित अनेक फाइदे आपको दिखेंगे, आपकी पसंद का कोई भी ओवर स्वोर्ट्स एक्टिविटी कर सकते हैं, सिर्फ एक बात का ध्यान रखिएगा, कि एक्सरसाइज से पहले आप खाना ना खाये, वरना एक्सरसाइज के दौरान ऐसे डिफ्लक्स होने की संभाव ना बढ़ता है, तीसरा मानसिक तनाव और च पर जठर और आथ की गतिविधियो को भी प्रभावित करता है, मानसिक तनाव की वज़े से ऐसे डिफ्लक्स की समस्या अनेक बढ़ जाती है, इसलिए अगर रोजा ना आप केवल 10 मिनट के लिए अगर मेडिटेशन करते हैं, या मन और शरीर को रिलेक्स और शान्त करने के कोई और एक्टिविटी करते हैं, तो आपकी ऐसे डिफ्लक्स और दूसरी पाचन समंदित समस्याओं में लंबे समय के लिए काफी फाइदा मिता है, खाने पीने और सोने के समय को नियमित रखे, नियमित समर पे खाए, खास कर दुपैर और रात का खाना लेट से ना खाए खाने के बाद कुरंद लेट न जाए, खाने और सोने के समय के बीच में दो घंटे का समय रखे, समय पे और अच्छी नींद ले, और सबसे महत्वपून अपने काम के समय और तोर तरिकों में बदलाव लाए, ताकि ये खान पान और सोने सम्बंदित बदलाव आपके और कमर का बेल्ट, वेस्ट बेल्ट, अवोइड करें, कपड़े जो पेट और कमर के आसपास टाइट होते हैं, वो आपके जटर और एलियेस वाल पे दबाव करके ऐसी डिफ्लक्स की संभावनाएं बढ़ा देते हैं, इसलिए अगर आपको ऐसी डिफ्लक्स का प्रॉब्ल सबसे इंच उचा रखें, अगर आपको ऐसी डिफ्लक्स की समस्या बहुत सीवियर है, और खास कर रात को सोरते समय आपको समध तकलीफ जादा होती है, खास कर खाना और ऐसी उपर आके नीद में खासी होती है, तो सोते समय सिराने का हिस्सा पांच से साथ इंच उचा रख सबसे उची तिलाज है, जिसके बाद में सिराना उपर रखे सोने की जरुवत नहीं परती है, पर जब तक आप आप विचार कर रहे हैं और और आपरेशन करवाते हैं, तब तक ऐसा करने से आपको ऐसे डिफ्लक्स की समस्या में काफी सुदार दिखेगा, एक बात का ध्या तब ही आपको इसका फाइदा दिखेगा, खान पान के कौन से बदलाव आपको करने चाहिए, अगर आप एसे डिफ्लक्स, एसे डिटी और जीए आडी से परिशान है, आप क्या खाते हैं, उससे कही अधिक महत्वपून है, कि आप कितनी मातरा में खाते हैं और कैसे खाते भरी मातरा में लिया हुआ एक बड़ा खुराक, आपके जठर में से खाली हुन में काफी ज़्यादा समय लेता है, और आपके एलियस वाल पे प्रेशर और तनाव भी डालता है, इसलिए देर रात को लिया गया भरी और बड़ा खुराक, आसानी से वाल से होते हुए उपर अनली की तरफ आता है, खुराक के साथ साथ जठर में बना हुआ एसिड भी उपर आता है, और अगर खाना तीखा, मसालेदार, चर्बी युक और तला हुआ हो तो तक्रीफ और भी बड़ जाती है, इसलिए एक साथ ज़्यादा मातरा में खाने के बजाए, आपको कम मातरा में खाना दिन में चार से पांच बार खाना चाहिए, खाना खाने के बाद तुरंत लेटे नहीं या कसरत ना करे, खाना तनाव मुक्त वातावरंड में स्वाद लेके धीरे से खाए, जल्द बाजी में बिल्कुल, और खुराक आपको अवईड करने चाहिए, कई खाने के और पीने के पदाक्त, एसीड रिफ्लक्स होने की संभावना और तीवरता बढ़ाते हैं, कुछ खुराक जेठर में से खाली होने में जादा समय लेते हैं, तो कुछ खुराक जेठर में से ऐसी का उत्पादन बढ़ाते हैं, या खुद एसीडिक नेचर के होते हैं, और कु के और अपिती तक्रीफों का बारिकी से विश्लेशन करना चाहिए और जो चीजे खाने से आपको अइसडीटी होती है वो चीजे आप अवोईड करें न खाये या कम मातरा में खाये सामान्य तोर पर यह सारी चीजे आपको कम खानी चहिए या न खानी चाहिए अगर आपको ऐसी दिप्रक्स होता है पहला तीकी मसालेदार तली हुई और चर्बी चीजे चाई कॉफी कोल्डरिंग और अन्य गैस युक्त पदार्थ चीनी मैंदा और अन्य प्रोसेस्ट फूट्स हाई फैट मिल्क और बिल्क प्रोड़क्ट्स यानि कि आपको लो फैट मिल्क लो फैट दही और लो फैट पनीर खाना चाहिए कुछ सबजिया जैसे के टामाटर रस्तुन और प्यास खट्टे फल जैसे ओरेंज पाइनेपल नी कि कारण नहीं होते हैं तो जिनको ऐसे डिफलक्स की समस्य ज्यादा सीवीर होती है उनको ये फ़ल खाने की वज़र से जलन और तक्लीफ ज्यादा होती है ऐस इस फलों में रहे साइट्रिक म्डीड थिपन और जो मरीजोDD का ऐसे डिफलक्स दवाईया या ऑपरेशन से कंट्रोल में होता है वो ये सारे फल खा सकते हैं वैसे भी खटे फल एक हेल्दी और पॉस्टिक खुराक का एक मुख्य हिस्सा है और हम सब को एक स्वस्त जीवन के लिए सही मातरा में नियमित रूप से खटे फल खाने चाहिए इसलिए अगर बजूद भी खटे फल से प्रॉब्लम होता है तो आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए और इलाज में जरूरी बदलाव करना चाहिए आशा है कि यह सारी बात आपको कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में मदद रूप होगी इस बीमारी से निकलने के लिए और एक स्व बात जुर सरी से एчто आपको कहीं हो यह सके पना, हो शेज़री खाया हैरा निकले विए फीजिए से शेश्टर से चाहिए अँए Уब्लावाओं पर आपको कहीं किसी patriotborne